So hey guys, welcome back to my YouTube channel. तो आज के इस वीडियो में आप लोगों को क्लास ट्वेल्व का केमिस्ट्री का चैप्टर नंबर BIOMOLECULES बताने वाला हूँ। तो देखो अकॉर्डिंग टू मी जो मुझे लगा कि हाँ इस पर TRICKS बन सकते हैं तो मैंने बनाया है। और जितने भी नए स्टूडेंटों को बताना चाहता हूँ, यहाँ पे मैं स्पेशली आप लोगों को TRICKS बताता हूँ। यहाँ पे मैंने आपको क्लास इलेवन, क्लास ट्वेल्व के बायोलॉजी के कंप्लीट चैप्टर्स के TRICKS बता दिए हैं। इसके साथ केमिस्ट्री के मैंने कुछ चैप्टर्स बता रहा हूँ, जिसमें कि मैंने chemistry in everyday life complete करवा दिया है। BioMOLECULES अभी मैं सारा चैप्टर्स का मेरे तर, मेरे अकॉर्डिंग ऑल POSSIBLE TRICKS मैं बता रहा हूँ। इसके साथ ही अगर आपको कोई और टॉपिक में प्रॉब्लम हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, मैं उसके वीडियोस बना दूंगा, ठीक है। इसके साथ ही जितने भी मेरे TRICKS के PDF हैं, अगर आप चाहते हो कि आप उसे, आपके पास हो वो PDF, ताकि आप जल्दी से रिवाइज़ कर सकते हो, आप मेरे से कॉन्टैक्ट कर सकते हो। आपको मेरा नंबर भी डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। तो ये देखो यहाँ पे ये चैप्टर में मैं आपको आगे और वीडियोस देखो। स्ट्रक्चर ऑफ GLUCOSE, ये वीडियोस मैंने पहले बनाए थे बायोकेमिस्ट्री में, लेकिन इस, इस अब यहाँ पे मैं बता रहा हूँ तो इसमें क्या होगा। तो देखो आपको GLUCOSE का स्ट्रक्चर, अ, बन, बनाऊंगा मैं चेन, चेन फॉर्म में, जो फिशरमैन प्रोजेक्शन होता है। उसके बाद ये, ये देखो ये सब कैसे होता है। उसके बाद यहाँ पे देखो, उसके बाद इसको साइक्लिक स्ट्रक्चर कैसे बनाते हैं हम, ठीक है, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, आपको आना ज़रूरी है कि GLUCOSE का स्ट्रक्चर साइक्लिक कैसे करते हैं। तो साइक्लिक को ही हम यहाँ पे हैवॉच स्ट्रक्चर भी बोलते हैं। तो यही आपको करना है, जैसे ये स्ट्रक्चर कैसे GLUCOSE का बनेगा, ऐसे हो गया, ये सब क्या है, तो आपको सब समझ में आ जाएगा। ये वीडियो आपने दे, आप देखना, ठीक है। तो मैं भी कंपाइल कर देता हूँ, लास्ट तक देखना वीडियो।
तो GLUCOSE में सबसे आपको पहले एक चीज़ ध्यान में रखना है कि GLUCOSE जो है ये कितने कार्बन इसमें होंगे, सिक्स कार्बन होंगे। तो आपको एक सिक्स कार्बन का स्ट्रक्चर बनाना है। अब इसमें आपको एक सब एक चीज़ रखना है जो तीसरे कार्बन पे है, थर्ड कार्बन पे जो है, थर्ड कार्बन पे आपको राइट साइड में एच लिखना है। ये काम आपको करना है। सबसे पहला काम आपको करना है छः कार्बन बनाओ। पहले में आपको एल्डिहाइड ग्रुप लगाना है, क्योंकि GLUCOSE में एल्डिहाइड ग्रुप लगते हैं, तो आपने ये एल्डिहाइड ग्रुप लगा दिया, C double bond O H, तो मैंने यहाँ एल्डिहाइड ग्रुप लगा दिया। और छठा कार्बन पे आपको सी एच टू ओ एच लिख देना है। इतना कर लिया। अब क्या, थर्ड कार्बन पे आपको एच, अब आप बोलोगे सी एच टू ओ एच कैसे आ गया, सी ऐसे हो गया ओ एच, यहाँ पे एच होगा, यहाँ एच, तो इसी को हमने मिला करके सी एच टू ओ एच लिखा, ठीक है। तो अब देखो थर्ड कार्बन के आपको राइट साइड में एच लिखना है, बाकी जो बचा राइट साइड वहाँ सब जगह, यहाँ पे भी जो लास्ट में भी मैंने ओ एच लिखा था, यहाँ पे जो आपको C H two O H combine करके लिखा, यहाँ पे भी आपको क्या क्या लिखना है, O H, O H, O H. अब लेफ्ट साइड उल्टा आपको क्या लिखना, ओ एच का उल्टा एच, एच का उल्टा ओ एच, ओ एच का उल्टा एच, एच। ये आपको बन गया GLUCOSE का स्ट्रक्चर। तो ये बताओ कौन सा GLUCOSE है, कौन सा GLUCOSE है ये, ये आपका बन गया डी ग्लूकोज का स्ट्रक्चर। बोलो क्यों डी ग्लूकोज क्यों बना? क्योंकि डी ग्लूकोज एक बहुत ही कॉमन ग्लूकोज होता है। नॉर्मली 80% जो जितने भी नेचर में ग्लूकोज पाए जाते हैं वो डी ग्लूकोज पाए जाते हैं। और अगर स्ट्रक्चर में आपको आइडेंटिफाई करना है कि डी ग्लूकोज क्यों है, तो आपको fifth number second last carbon, जिसको हम बोलते हैं पेनल्टीमेट कार्बन, वहां पे देखना होता है कि अगर ओ एच राइट साइड में हो, अगर ओ एच राइट साइड में हो तो उसे हम बोलते हैं डी ग्लूकोज। तो यहाँ पे आपको प-, पांचवें नंबर का कार्बन पे जो ओ एच है वो क्या है, राइट साइड पे है, तो आपका क्या हो गया, डी ग्लूकोज। अब देखो, अब हमें इसका बनाना है फिशरमैन प्रोजेक्शन स्ट्रक्चर कैसे बनाना है। तो देखो कि यहाँ पे जो कार्बन पे ऑक्सीजन लगा हुआ है, तो ये जो ऑक्सीजन ये मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है, तो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव के होने की वजह से यहाँ पे कौन सा चार्ज इसके पास आ जाएगा, नेगेटिव चार्ज आएगा, इसके पास पॉजिटिव चार्ज आएगा। और जो पांचवें नंबर पे कार्बन पे जो ओ एच लगा है, इसमें भी एच के पास कौन सा चार्ज आएगा, एच और पॉजिटिव, और ओ के पास नेगेटिव। अब क्या है कि यहाँ पे देखो, आपको पता होगा कि पॉजिटिव चार्ज जो होता है वो नेगेटिव पे अटैक करता है। तो यहाँ पे जो ये जो पॉजिटिव चार्ज है कहाँ पे, एच, एच जो है किस पे अटैक करेगा, इसके ओ पे अटैक करेगा। तो इसके ओ पे अटैक करेगा तो ये कहाँ, ये कौन सा स्ट्रक्चर बना देगा यहाँ पे। अगर मान लो ये ओ अकेला है, यहाँ नेगेटिव है, यहाँ पे अगर एच आ गया तो ये ओ एच बना देगा यहाँ पे, लेफ्ट साइड बचा आपका एच, उसके बाद यहाँ पे क्या है आपका ओ एच, फिर यहाँ थर्ड पे एच, चौथे पे ओ एच, पांचवा पे एच चला गया, अकेला इसके बाद ओ है, ये ध्यान रखना। तो इसको हम कैसे लिखेंगे, इसको रिंग के फॉर्म में लिख देंगे, यहाँ ओ इसके साथ लिख दिया हमने, और इसको हमने यहाँ से क्यों, क्योंकि ये सी पॉजिटिव भी तो अकेला हो गया था, ठीक है, इसलिए हमने इसको ऐसे लिखा। यहाँ का एच हमने इससे रिएक्ट करवा के ओ एच बना दिया और बाकी इसको हमने इससे कनेक्ट कर दिया, ऐसे बनाना। बाकी जो आपका बच गया यहाँ पे एच, यहाँ एच, यहाँ ओ एच, यहाँ एच। ये जो स्ट्रक्चर बना इसका नाम क्या होगा? पहला बात तो ये, ये डी ग्लूकोज तो है, लेकिन डी ग्लूकोज के साथ ये क्या है, अल्फा डी ग्लूकोज है। अब बोलो कि ये अल्फा क्यों हो गया, तो आपको इसको चेक करना है। ये भी कैसे चेक करते हैं, तो पहले कार्बन पे सी वन कार्बन पे अगर ओ एच ग्रुप राइट साइड में हो तो ये अल्फा होता है, और बीटा में सी वन कार्बन पे अगर ओ एच लेफ्ट साइड हो तो ये आपका बीटा हो जाएगा। तो अब ओ एच कहाँ देखना है हमें, राइट <coughs> डी आर। ओ एच कहाँ देखना है आपको, राइट साइड में, तो राइट साइड में है तो ये आपका क्या बन गया, अल्फा। वही ओ एच को अगर इधर हो जाएगा, इंटरचेंज हो जाएगा, ओ एच अगर लेफ्ट साइड हो जाएगा और एच राइट साइड हो जाएगा, तो आपका कौन सा बन जाएगा, बीटा डी ग्लूकोज। तो देखते हैं यहाँ पे बीटा डी ग्लूकोज का स्ट्रक्चर बनाते हैं। तो यहाँ पे आपको मैंने बता दिया बीटा डी ग्लूकोज का स्ट्रक्चर बनाना है। इसका मतलब बीटा डी ग्लूकोज में मैंने क्या बताया आपको यहाँ पे बीटा में कि कार्बन पहले पोजीशन ओ एच आपको कहाँ लगा, लगाना है, लेफ्ट साइड में।
ओ एच आपको पहले ओ एच कहाँ लगाना, लेफ्ट साइड में। या फिर सिंपल समझ सकते हो कि जो पहले कार्बन पे जो ओ एच और एच का ओ एच और एच का पोजीशन था उसको हमने इंटरचेंज कर दिया। ये राइट था ओ एच तो हमने अल्फा लिख दिया, अब हमने इंटरचेंज करके यहाँ लेफ्ट साइड रख दिया, ये एच लिख दिया। तो यहाँ पे हमने हम क्या लिख देंगे, बीटा। सेम स्ट्रक्चर यही ओ से <clears throat> ये हुआ, बाकी ये सेम चीज लिख दो, O H H O H H O H H और यहाँ पे क्या हो गया एच। तो ये B, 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 beta D glucose हो गया, ये अल्फा डी ग्लूकोज हो गया। तो यहाँ पे आप ये बताओ alpha D glucose and beta D glucose ये जो है ये एनोमर्स हुए, क्यों? क्योंकि मैंने आपको बताया हुआ है कि एनोमर्स ऐसे स्ट्रक्चर हैं जिसमें कि पहले कार्बन पे अगर हम OH और H का पोजीशन इंटरचेंज कर देते हैं तो उस, उस स्ट्रक्चर को हम एनोमर्स बोलते हैं। तो यहाँ पे आपने पहले कार्बन पे H और OH का स्ट्रक्चर बन इंटरचेंज किया, यहाँ पे OH राइट साइड था तो आपने यहाँ पे कर क्या कर दिया, लेफ्ट साइड कर दिया। तो ये दोनों एनोमेरिक स्ट्रक्चर हो गए एक तरह से, ये दोनों एनोमर्स हुए ना, alpha D glucose and beta D glucose anomers भी हुए। क्यों? क्योंकि हमने पहले कार्बन पे OH और H का पोजीशन हमने क्या कर दिया, इंटरचेंज कर दिया। ये हुआ, यही जो हमारा स्ट्रक्चर हुआ ना, यही फिशरमैन स्ट्रक्चर बना। अब हम देखते हैं इसके बाद कि हम इसका हैवार्थ स्ट्रक्चर कैसे बनाते हैं। हैवार्थ स्ट्रक्चर मतलब वही रिंग फॉर्म के स्ट्रक्चर बनेगा ऐसे वाला, ठीक है। तो देखो आगे, तो इसमें सबसे पहले आपको रिंग स्ट्रक्चर बनाना है जिसमें कि ऑक्सीजन भी इंक्लूड रहेगा। तो मैंने यहाँ पे ऑक्सीजन भी लिखा और छह कार्बन का स्ट्रक्चर मैंने बताया। तो कैसे बनाओगे आप, ऐसे करके, ऐसे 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 ऐसे, ठीक है। तो मैंने बनाया। अब नंबरिंग करेंगे, नंबरिंग यहाँ से करेंगे। तो ये हमारा पहला होगा, ये हमारा दूसरा होगा, ये हमारा तीसरा कार्बन होगा, ये हमारा चौथा कार्बन होता है, ये पांचवा, और ये क्या होता है हमारा सिक्स्थ कार्बन होता है। ऐसे यहाँ पे भी हमने बना दिया अल्फा डी ग्लूकोज के लिए कैसे बनाना है। तो एक छोटा सा कॉन्सेप्ट है कि जो आपके यहाँ पे लेफ्ट साइड में जो भी ग्रुप लगे हुए हैं, ये आपका लेफ्ट साइड हो गया, ये आपका राइट साइड हो गया। तो ये जो लेफ्ट साइड है उसको आपको लिखना है टॉप में, और जो राइट साइड है उसको आपको लिखना है डाउन में। राइट साइड, एक चीज याद रखो, आर डी, बचपन में आपने आर डी शर्मा के बुक्स पढ़ी होंगी मैथ्स में, आर डी शर्मा या फिर आर डी का डॉक्टर भी उल्टा उल्टा हो सकता है आप लोग, ठीक है। तो राइट डाउन में लिखना है, मतलब कि राइट में जो भी ग्रुप है उसमें आपको इस हैवार्थ स्ट्रक्चर में आपको डाउन में लिखना है। तो चलिए देखते हैं सबसे पहले डाउन में लिख करके। तो डाउन में राइट साइड है, आपको आर डी याद रखना है, राइट वाले डाउन में, राइट वाला डाउन में, राइट वाला डाउन में। तो राइट में क्या क्या है, O H, O H, O H यहाँ पे है। तो नंबरिंग कहाँ से स्टार्ट करते हैं, one two three four five six. अच्छा सिक्स आप देख लो कि यहाँ पे, चलो पहले यहाँ से स्टार्ट करते हैं कि आप ओ एच लिखो सबसे पहले। तो ओ एच कहाँ पे है, नीचे यहाँ पे ओ एच, राइट वाले डाउन में लिखना है आपको, सारे राइट वाला डाउन में लिख लो। ओ एच लिख दिया, अब यहाँ पे भी ओ एच लिख देना आपको। फिर थर्ड में क्या है आपको एच है। फिर फोर्थ में क्या है, एक दो तीन चार पाँच छः, फोर्थ में क्या है आपका ओ एच, ठीक है। अब क्या ये आपका सिक्स्थ, सिक्स्थ जो है वो आपका C H two O H है, तो इसलिए आपको यहाँ पे कंप्लीटली यह ये C H two O H आ जाता है। इतना हो गया क्लियर। अब देखो क्या लिखना है कि लेफ्ट वाला क्या कहाँ पे लिखना है आपको, टॉप पे। तो लेफ्ट में क्या एच है, तो टॉप में लिख लो एच एच। अब यहाँ थर्ड वाले कार्बन पे लेफ्ट साइड क्या है, ओ एच है, ओ एच। फोर्थ वाले कार्बन में लेफ्ट क्या है, एच है, ठीक है। अब यहाँ फिफ्थ में लेफ्ट एच है, लेकिन यहाँ पे स्पेस नहीं है, तो आपका यहाँ पे जो डाउन बचा है यहाँ पे आपको एच लिख देना है। ये समझना है कि जो सिक्स्थ कार्बन है हमेशा ऊपर में आपको सी एच टू ओ एच लिखना है। जैसे कि आप यहाँ काउंट कर रहे हैं तो एक दो तीन चार पाँच छह हुआ, तो one two three four five six, तो सबसे पहले आप चाहो तो सी सिक्स लिख सकते हो, C H two O H. और नीचे क्या होगा, जब ओ एच यहाँ पे आ गया तो यहाँ पे आप एच लिख दो। अब आपको मैंने क्या बोला कि राइट डाउन, राइट डाउन, तो यहाँ पे क्या हो रहा है आपका राइट साइड एच आ रहा है, तो ये आपका क्या लग जाएगा डाउन, फिर आपका ओ एच, फिर आपका एच, फिर आपका ओ एच, और ऊपर लगा दो लेफ्ट वाला ओ एच एच, फिर इधर क्या है ओ एच, फोर्थ क्या है आपका लेफ्ट एच, ठीक है। अब ये नाम क्या होगा, अल्फा डी ग्लूकोज है हमारा, और ये आपका हमारा क्या है बीटा डी ग्लूकोज। अब आप याद करो कि मैंने आपको जब एनोमर में बताया था, तो एनोमर में आपको क्या बताया था मैंने कि कार्बन वन, फर्स्ट कार्बन में आपको चेक करना था एच और ओ एच का पोजीशन, जो मैंने आपको इसमें बताया इसमें भी बताता हूँ। उस टाइम मैंने क्या ट्रिक एक छोटा सा बताया था कि वो सही है कि नहीं। आपको मैंने बताया था कि अगर ओ एच नीचे होगा, डाउन होगा, तो हम अल्फा बोलते थे, और अगर ओ एच ऊपर रहा तो बीटा बोलते थे, या फिर अगर एच डाउन रहा तो बीटा डी ग्लूकोज बोलते थे। ये दोनों स्ट्रक्चर क्या था, एनो, एनोमर्स थे। तो ये अल्फा डी हो गया, बीटा डी। तो मैंने क्या ट्रिक बताया था आपको, happy birthday H B D, क्योंकि अगर आपको ये स्ट्रक्चर बनाना है बार बार तो आप ऐसा थोड़ी है कि पहले यहाँ से ये बनाओ, यहाँ से आपको डायरेक्ट भी बनाना है ना। अगर कोई पूछ दे अल्फा डी ग्लूकोज और बीटा डी ग्लूकोज का आपको हवा स्ट्रक्चर बनाना है तो आप डायरेक्ट ही बनाओगे ना, क्योंकि अगर आप पहले ये बनाओगे फिर ऐसे करोगे तो ये टाइम कंज्यूमिंग होगा। इसलिए आपको डायरेक्ट बनाने के लिए मैंने एक ट्रिक बताया, बना, बताया था कि अल्फा डी ग्लूकोज और बीटा डी ग्लूकोज जो होता है वो एनोमर्स होते थे, और उसमें क्या होता था कि आपको हैप्पी बर्थडे मैंने बताया था, मतलब एच एच ग्रुप अगर डाउन में प्रेजेंट है, डाउन में प्रेजेंट है नीचे, तो वो बीटा GLUCOSE होता था। तो यहाँ पे एच ग्रुप डाउन में प्रेजेंट है, एच डाउन में प्रेजेंट था, तो ये क्या हो जाएगा आपका बीटा हो जाएगा, बीटा ग्लू, GLUCOSE. बीटा GLUCOSE में मैंने क्या बताया था, एच बी डी, जहाँ पे बी का मतलब था बीटा GLUCOSE, बीटा GLUCOSE में एच जो पहले कार्बन पे एच है वो कहाँ पोजीशन, कौन सी पोजीशन प्रेजेंट होगा, डाउन वाले पोजीशन पे, तो डाउन है। तो ऐसे मैंने आपको यहाँ पे क्लियर हो गया कि अल्फा डी GLUCOSE क्यों है, बीटा डी GLUCOSE क्यों है और कैसे हुआ, ठीक है। तो ये आपका हैवार्थ स्ट्रक्चर हो गया।
FRUCTOSE का ये स्ट्रक्चर जो दिख रहा है आपको, चेन स्ट्रक्चर फिर दिख रहा है यहाँ पे, फिर हैवार्थ स्ट्रक्चर जो रिंग स्ट्रक्चर होता है ये कैसे बनते हैं, क्योंकि ये NCERT में दिया और ये आपको आना ज़रूरी है। जब तक ये नहीं सीखोगे, GLUCOSE का मैंने बना दिया है वो भी आपको मिल जाएगा, FRUCTOSE का ये है। उसके बाद जब डाइसैक्राइड, डाइसैक्राइड्स पढ़ोगे तो ये बहुत ज़रूरी है, इन दोनों का स्ट्रक्चर पता होना आपको, ठीक है। तो देखिए आगे,
तो आपको क्या क्या ध्यान में रखना है FRUCTOSE के बारे में कि ये एक कीटोन फैमिली का मेंबर है। कीटोन फैमिली का मतलब है कि इसमें जो फंक्शनल ग्रुप होंगे वो कीटोन फंक्शनल ग्रुप होगा। इतना समझ में आया? ये छह कार्बन का ग्रुप है। तो अब देखते हैं कि सिक्स कार्बन आपको चेन ऐसे लिख लेना, एक दो तीन चार पाँच छह। अब आपको पहले ध्यान रखना है कि जो थर्ड नंबर का कार्बन है, वन टू थर्ड, थर्ड वाले कार्बन के राइट साइड आपको एच लगाना है एक, इतना आपने क्लिक कर दिया। अब आपको क्या करना है, बाकी जो बचा O H, last O H, O H. अब आपने, आपको मैंने बताया कि ये कीटोन फैमिली का है। कीटोन इसका मतलब ये कभी भी साइड में नहीं लगता, मतलब कीटोन जो ग्रुप का, हमेशा तभी लगते हैं जब उसके पास में भी कार्बन हो उसके और उसके इधर भी कोई कार्बन हो, ये आपने पढ़ा होगा, ठीक है। तो आपको कीटोन कहाँ पे लगा होगा, यहाँ नहीं लगा सकते हो, आपको यहाँ कीटोन का कहाँ लगाना होगा, कीटोन यहाँ पे लगाना होगा, कीटोन यहाँ लगाना होगा। अब मैंने क्या बताया, आपने दूसरे नंबर के कार्बन पे कीटोन लगाया, one two three four five six, ऐसे हमने नंबरिंग की क्योंकि कीटोन यहाँ लगाया तो अकॉर्डिंग टू पैरिटी हम काउंट करेंगे। आपको क्या ध्यान में रखना है कि थर्ड वाले कार्बन के नंबर पे राइट साइड में एच लगाना, बाकी सारे जगह आपको ओ एच लगा देना है। ओ एच जो बचा एच लगाओ, कार्बन के चार बॉन्ड होते हैं, एक दो तीन, चौथा एक और एच लगाना पड़ेगा यहाँ पे, ऐसे तो एच हो गया, एच ओ एच, यहाँ पे एच और यहाँ पे एच, ठीक है। तो ये यही स्ट्रक्चर को ऐसे लिख सकते हो, C H two O H, एक सी डबल बॉन्ड ओ, दो तीन चार पाँच और छः C H two O H. इस चीज़ को C H two O H लिख सकते हो, कितना लिख सकते हो। अब देखो वन टू, एक और चीज़ कर सकते हो कि आप जो C H two O H है यहाँ स्टेट में आप आपको, और यहाँ पे तो खाली है, यहाँ पे कुछ नहीं है, तो आप ये कर सकते हो कि ये C H two O H को आपने इसी में लगा लिया, इसको हटा करके ऐसे आप काउंट ऐसे करोगे one two three four five six, ऐसे कर सकते हो। तो आप ऐसे करके दे-, देखना, नहीं यहाँ पे देखो मैंने क्या किया, एक जो आपको बताया, एक दो, ये जो सी डबल वन यहाँ पे लगा हुआ था सी एच टू ओ एच, उसको मैंने इस साइड लगा लिया। क्यों? क्योंकि पहले यहाँ पे खाली था, यहाँ पे कुछ नहीं है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। अब क्या ये कौन सा स्ट्रक्चर है? ये डी FRUCTOSE का स्ट्रक्चर है, ठीक है। अब देखो क्या है, वो क्या हुआ कि अब आपको क्या करना है इसमें, तो आप देखो ऑक्सीजन मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो इसमें नेगेटिव चार्ज होगा, इसमें पॉजिटिव चार्ज। ऐसे यहाँ पे H के पास पॉजिटिव चार्ज होगा, O के पास नेगेटिव चार्ज। अब क्या करेगा, ये H पॉजिटिव वाला अटैक किस पे करेगा, नेगेटिव पे, तो ये जाके ऐसे अटैक करेगा। तो आपको ध्यान में रखना कि ये जब अटैक करेगा तो आप, आप समझो कि यहाँ पे H अटैक किया, ये H यहाँ पे जब अटैक करेगा तो C के साथ क्या लग जाएगा, OH हो जाएगा। तो यहाँ पे देखो OH। अब एक ऑक्सीजन बच गया तो ऑक्सीजन को हम रिंग के फॉर्म में यहाँ पे इंक्लूड कर लेंगे। यहाँ से हमने ऑक्सीजन को यहाँ करके ऐड ऐसे कर लिया, क्योंकि इतना समझ में आया। तो ये जो आपका स्ट्रक्चर ये बना, ये अल्फा डी FRUCTOSE बना, ये अल्फा डी FRUCTOSE इसको बोलते हैं, ठीक है। अब हमें बनाना है इसका anomeric structure, beta D fructose. तो बीटा डी FRUCTOSE क्या बनाना है, एनोमेरिक स्ट्रक्चर मैंने आपको बताया। तो आप क्या करोगे, पहले नंबर पे जो आपने यहाँ पे पहले नंबर यहाँ पे जो कार्बन है आपका, इस कार्बन के जो राइट साइड OH है उस और इस ये जो है इसको इंटरचेंज कर देना है। तो ये OH लेफ्ट साइड आ जाएगा और ये सी एच टू ओ एच ये इस साइड आएगा। बाकी सेम प्रोसेस वही है कि आपका ये नेगेटिव होगा, ये इस पर अटैक करेगा, ये H जा करके ओ, O के साथ मिलकर OH बना जाएगा और इसके पास जो बचेगा O, ये इसको हमने रिंग फॉर्म के में लिख देते हैं। तो ये आपका B, B D, beta D fructose हो गया और ये अल्फा डी FRUCTOSE हो गया। क्यों हो गया, यहाँ पे OH और सी एच टू ओ एच का इस पोजीशन पे क्या हो गया, इंटरचेंज हो गया। इतना समझ में आया आपको। अब आपको इसका क्या लिखना है, अब आपको इसको रिंग स्ट्रक्चर लिखना है। तो आपको ये समझना है कि GLUCOSE का हम जो बनाते थे, हम सिक्स रिंग का स्ट्रक्चर बनाते थे पायरानोज, लेकिन यहाँ पे जो बनाएंगे ये फाइव रिंग का स्ट्रक्चर होगा, ये ध्यान में रखना, ठीक है। फ्यूरान उसको बोलते हैं फाइव रिंग के स्ट्रक्चर को। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, पांच रिंग का स्ट्रक्चर बना लेना और आपने अपने ऑक्सीजन को इंक्लूड करके आपको ऐसे पांच रिंग का स्ट्रक्चर बनाना है। अब आपको क्या करना है कि लास्ट वाला जो सी एच टू है, एक दो तीन चार पाँच छः, ये जो सी एच टू है आपको इस साइड यहाँ पे लगा देना है दोनों केस में। पहले C H two O H, C H two O H ये लगा दिया। ये ध्यान, ये स्टेप करना, इतना करना है कि आपको पांच पांच रिंग बनाना है, ठीक है। अब आपको क्या करना है कि जो आपका जो लास्ट का सिक्स नंबर है, ये आपका सिक्स नंबर पे होगा, सिक्स नंबर का कार्बन जो ऊपर आपको लिख देना। अब आप नंबरिंग करो तो ये पहला, दूसरा, थर्ड, सॉरी ये फर्स्ट होगा, सॉरी सॉरी, ये पहला, ये दूसरा, ये तीसरा, पाँच छः, एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, चौथा कार्बन, ये पांचवा, ये छठा कार्बन, ये बन गया। अब आपको क्या करना है, हम सबसे पहले अल्फा डी FRUCTOSE का स्ट्रक्चर बनाते हैं, रिंग स्ट्रक्चर। रिंग स्ट्रक्चर इसको हम हेवार्थ स्ट्रक्चर इसलिए बोलते हैं क्योंकि हेवार्थ नाम के एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने इस स्ट्रक्चर को दिया था, इसलिए ये स्ट्रक्चर किस नाम पे है, हेवार्थ स्ट्रक्चर पे। तो हम अल्फा डी FRUCTOSE का स्ट्रक्चर बना रहे हैं। अब आपको ध्यान रखना है कि जो कि ये कार्बन के राइट साइड है, ये कार्बन के जो राइट साइड है, आपको रिंग स्ट्रक्चर में उसको डाउन में लिखना है। मतलब राइट साइड को क्या लिखना है आपको, डाउन में, और लेफ्ट साइड को आपको लिखना अप में। तो राइट साइड क्या हो गया, ये O H, H, O H, ये सब क्या हो गए आपके डाउन में हो गए। तो आपको सबसे पहले यहाँ पे देखो क्या लिखना है आपको, सी यहाँ पे राइट साइड में ओ एच है, तो आपको यहाँ ओ एच कर दिया। फिर क्या है, फिर एच है, फिर क्या है, ओ एच है, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ नहीं है यहाँ पे, तो लेकिन एक बचा क्या, एच, तो आपको एच लिख देना है। इतना क्लियर। अब बचा ऊपर लेफ्ट साइड, लेफ्ट साइड को अपर लिखना है, तो ये लेफ्ट साइड अपर लिखा आपने C H two O H. अब यहाँ पे फिर से आपको लिखना है ओ एच, यहाँ एच, ये अपर में पहले आपने लिख दिया, ये आपका अल्फा डी FRUCTOSE का स्ट्रक्चर बन गया। तो मैं अब बीटा डी FRUCTOSE का कैसे बनाना है, सेम टू सेम ऐसे आपने पांच रिंग का स्ट्रक्चर बनाया, आपको छठा नंबर पे जो लास्ट वाला सी एच टू एच आपको यहाँ लिख देना है पहले। अब यहाँ काउंट करो, one two three four five six. तो अब आपको मैंने क्या बोला, राइट डाउन लेफ्ट अप, यहाँ पे राइट का लिखना है आपको, कौन कौन सा है, ये है, ये है, ये है, और डाउन लिखना है आपको। तो C H two O H आपको डाउन लिखना है, फिर आपको एच डाउन में लिखना है, फिर आपको ओ एच बचा। अब यहाँ पे क्या एक ही बच रहा है, एच बच, एच ही बच रहा है, इसलिए आपको एच इधर ही लिखना है। अब क्या हो गया, अब इधर वाला लिख दो अप साइड, तो O H O H H, ये बन गया आपका स्ट्रक्चर। ये स्ट्रक्चर आपका क्या बन गया, बीटा डी FRUCTOSE का अल्फा। तो ये अल्फा डी FRUCTOSE और ये बीटा डी FRUCTOSE, इसका एक कौन सा स्ट्रक्चर, ये हेवार्थ स्ट्रक्चर है। और ये आपका ये जो स्ट्रक्चर बना था ये फिशरमैन प्रोजेक्शन फॉर्मूला है। ये जो स्ट्रक्चर है ये फिशर, ये फिशरमैन साइंटिस्ट ने दिया था, इसलिए उनके नाम पे रखा गया। और ये जो स्ट्रक्चर है ये दिया था हेवार्थ ने, इसलिए इसका नाम ऐसा रख दिया गया, ठीक है। आज देखो डाइसैकेराइड्स क्या होता है, जैसे कि नाम पे ही आपको पता चल गया होगा कि ये डाइसैकेराइड मतलब दो मोनोसैकेराइड मिलकर के बना हुआ है ये। तो जैसे कि डाइसैकेराइड दो मोनोसैकेराइड मिलकर के बना हुआ है, तो ये ऐसा भी हो सकता है कि ये जो मोनोसैकेराइड दोनों ये या सेम मोनोसैकेराइड्स हो सकते हैं, मान लो ये ए ए कोई पार्टिकुलर, या फिर ये डिफरेंट मोनोसैकेराइड मिलकर के भी एक डाइसैकेराइड को बना सकता है। कंसिस्ट ऑफ टू सेम और डिफरेंट मोनोसैकेराइड।
ये पहला पॉइंट। अब ये है कि यहाँ पे एक और पॉइंट आपको ध्यान में रखना है, ये simplest and most common oligosaccharide, क्योंकि मैंने आपको ऑलिगोसेकेराइड ऐसे ब-, बताया है जिसमें, जिसमें कि दो से लगभग दस मोनोसेकेराइड जब मिल के बनते हैं तो उसको ऑलिगोसेकेराइड बोलते हैं। तो, तो आप ये कर सकते हो कि अगर दो मोनोसेकेराइड मिले तो उसे हम क्या बोलते हैं, डाइसेकेराइड। तो ये सबसे सिंपलेस्ट और most common type of oligosaccharide है। जो डाइसेकेराइड है ये भी आपका एक तरह से ऑलिगोसेकेराइड का टाइप ही है जो कि मोस्ट कॉमन है। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि ये जो डाइसेक्राइड्स होते हैं ये आपस में ज्वाइन किससे होते हैं, तो ये एक बॉन्ड बनाते हैं। तो कौ-, कौन से बॉन्ड से, कौन से बॉन्ड से ज्वाइन होते हैं ये, तो उसका नाम है ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड। अगर आपको बेटर लिखना है तो ये लिख सकते हो, ओ ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड कैसे होता है आगे बताता हूँ। अब एग्जाम्पल चलते हैं और मैंने स्ट्रक्चर बताया है, आपको समझ में आ जाएगा। तो सबसे पहला है कि ये देखो एक मोनोसेक्राइड और ये दूसरा मोनोसेक्राइड, ये दोनों मिलकर के एक डाइसेक्राइड बना रहा है। ऐसे ही monosaccharide, monosaccharide, disaccharide, mono, mono, di. तो अब ये है कि मैंने आपको बताया जो मोनोसेक्राइड है या फिर सेम हो सकता है या फिर डिफरेंट। तो सबसे पहले सेम वाला लिखा, लिखा मैंने कि अल्फा GLUCOSE और अल्फा GLUCOSE ये दोनों सेम मोनोसेक्राइड है, ये मिलकर के कौन सा डाइसेक्राइड बन-, बनाता है, तो माल्टोज। आप कैसे याद रख सकते हो, तो आप याद रख सकते हो गुड मॉर्निंग जी स्क्वायर से, ऐसे याद रख सकते हो। जी स्क्वायर एम मतलब गुड मॉर्निंग, जी स्क्वायर मतलब दो बार जी आपको याद रखना, GLUCOSE प्लस GLUCOSE, तो दो GLUCOSE मिलकर के क्या बनाता है, एक माल्टोज, ऐसे याद कर सकते हो। अब मैं आपको बता रहा हूं दो डिफरेंट मोनोसेक्राइड जब मिलते हैं तो एक डाइसेक्राइड कैसे बनाता है, तो एक GLUCOSE और एक FRUCTOSE मिलकर के आपको सुक्रोज बनाता है। लेकिन आपको स्पेसिफिक यहाँ ध्यान में रखना है कि कौन सा GLUCOSE होता है यूज में, अल्फा GLUCOSE, और कौन सा FRUCTOSE होता है तो बीटा FRUCTOSE. अल्फा GLUCOSE क्या होता है, बीटा GLUCOSE क्या होता है, अल्फा FRUCTOSE क्या होता है, बीटा FRUCTOSE क्या होता है, ये सब जब मैंने आपको हैवार्थ स्ट्रक्चर बना बताया था उसमें, उसमें ही मैंने आपको सब बता दिया है। तो आपका उस, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा होगा तो उसका वीडियो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप वहां से देख लेना, समझ जाना कैसे स्ट्रक्चर बनाते हैं। इसमें आया आपको कि जब दो डिफरेंट डिफरेंट मोनोसेक्राइड का हमने एग्जांपल दिया कि अल्फा GLUCOSE और बीटा ग्लू, बीटा FRUCTOSE को मिला करके क्या बना, बनता है हमारा सुक्रोज। तो आप, आप ये याद रख सकते हो जी एफ एस से। जी एफ एस से कैसे याद रखते हो, ग्राउंड फ्लोर स्कूल, स्कूल का ग्राउंड फ्लोर से, G F S ground floor school. या फिर अगर आपको और कोई समझना है तो ऐसे याद कर सकते हो कैसे भी करके, मैंने आपको ये एग्जाम्पल बता दिया है। ग्राउंड फ्लोर स्कूल मतलब GLUCOSE और FRUCTOSE को जब मिक्स करते हैं तो क्या बनता है, सुक्रोज। अब कौन सा GLUCOSE है, अल्फा GLUCOSE, और बी FRUCTOSE कौन सा है, बीटा, ये ध्यान में रखना। नेक्स्ट है गैलेक्टोज एंड GLUCOSE, ये भी अलग हो गया, डिफरेंट मोनोसेक्राइड मिलकर के क्या बना रहा है, लैक्टोज। बीटा गैलेक्टोज होता है और अल्फा GLUCOSE होता है, क्या बनाते हैं, लैक्टोज।
अब एक और छोटी सी मैं, मैं बता देता हूँ, अगर आपको कंफ्यूजन हो तो GLUCOSE जहाँ भी है, GLUCOSE जहाँ भी है सब अल्फा फॉर्म में होगा। ये GLUCOSE, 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 और बाकी जो भी अदर हैं, जो मैंने जितने भी एग्जाम्पल आपको ये तीन बताए, ये ही मोस्ट कॉमन एग्जाम्पल हैं बेसिक्स, तो आपको ये तीनों पता होना चाहिए। तो आप कैसे ध्यान में रखना है कि जितने भी GLUCOSE हैं वो सारे अल्फा GLUCOSE होंगे, और बाकी जो भी मैंने अदर उसको छोड़ करके यूज किया, जैसे FRUCTOSE और गैलेक्टोज यहाँ यूज है, ये दोनों क्या है, बीटा बीटा, तो ऐसा आप याद कर सकते हो। I hope कि आपको याद हो गया होगा। अब हम देखते हैं सबसे पहला सुक्रोज का कैसे सुक्रोज बनता है। तो मैंने आज जैसे बता दिया ग्राउंड फ्लोर स्कूल, सुक्रोज कैसे बनेगा, अल्फा GLUCOSE और बीटा FRUCTOSE मिल करके। तो अल्फा GLUCOSE का ये स्ट्रक्चर है, ये आपको मैं लिंक पे दूंगा, अगर आपने नहीं देखा होगा वीडियो तो ये सीख लेना कैसे हम बनाते हैं अल्फा डी GLUCOSE का स्ट्रक्चर। और ये हमारा आपका बीटा डी FRUCTOSE का। तो यहाँ नंबरिंग देख लो, ये पहला कार्बन है, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, क्योंकि आपको पता है GLUCOSE FRUCTOSE ये सब सिक्स कार्बन के मेंबर होते हैं। FRUCTOSE में भी यहाँ से आपको स्टार्ट होगा, ये पहला कार्बन, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, ठीक है। अब ये देखो, ये दूसरा FRUCTOSE का दूसरा कार्बन यहाँ पे है और GLUCOSE का पहला कार्बन। अब ये क्या हो रहा है कि इसके में जो OH है और इसमें जो यहाँ पे OH का जो H है, ये दोनों मिलकर के यहाँ से वाटर निकल जाएगा, यहाँ से H हटेगा और यहाँ से OH हटेगा। अब क्या हो गया, ये OH हट गया और यहाँ से H हट गया, आपको यहाँ माइनस एच टू ओ कर देना, तो ये यहाँ बचा O, तो यहाँ से ये बॉन्ड बना लेगा O के साथ करके। तो देखो यहाँ से आपने OH हटाया, यहाँ से H हटाया, तो एच टू ओ निकल गया। अब आपका यहाँ पे क्या बन गया, ये O। तो ये लिंक किससे हो रहा है, तो ये लिंकेज है अल्फा वन टू बीटा। ये कैसे हुआ, तो आपका अल्फा GLUCOSE था उसमें पहले कार्बन पे एनोमेरिक कार्बन जो है वहां से हमने OH डिस्प्लेस हुआ, तो यहाँ से ये बॉन्ड बना, यहाँ से यहीं से स्टार्ट हुआ। और बीटा FRUCTOSE का क्या हुआ, यहाँ पे देखो दूसरे नंबर के कार्बन से किया, दूसरे नंबर के कार्बन का OH से H हटाना। यहाँ पे क्या था, पहले के नंबर कार्बन के OH हटाया और यहाँ पे दूसरे नंबर के, क्योंकि यह पहला ये था दूसरे, तो इसलिए ये दोनों के बीच में बॉन्ड बना, जो ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड, उसका नाम हुआ अल्फा का वन, वन कार्बन से हुआ और बीटा का टू वाले कार्बन से। ये बीटा FRUCTOSE है तो ये टू वन टू, ये समझ में आ रहा है, इसीलिए इसका जो ग्लाइकोसिडिक लिंकेज है alpha one two beta linkage, ठीक है, इतना समझ में आ गया। इसी का नाम है सुक्रोज। अब नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं एक हम आप। अब यहाँ पे देखो कि हम माल्टोज का स्ट्रक्चर पढ़ रहे हैं, तो माल्टोज कैसे आपको ध्यान में रखना है, गुड मॉर्निंग से मैंने बताया था जी स्क्वायर। तो दो अल्फा GLUCOSE मिलकर के एक माल्टोज का स्ट्रक्चर बनाता है, तो यहाँ एक अल्फा GLUCOSE, ये अल्फा GLUCOSE. अब क्या यहाँ पे काउंटिंग देखो मैंने कैसे सेट किया है इसमें, कि आपको ये व-, पहला नंबर कार्बन है, ये, ये दूसरा है, ये तीसरा, चौथा, पांचवा और ये सिक्स। और यहाँ पे ये आपका यहाँ पे भी ये देखो सेम वही होगा, ये पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा एंड सिक्स। अब क्या है ये कि ये पहला GLUCOSE का जो है इस, इसका जो है फर्स्ट कार्बन है, और इस वाले GLUCOSE का कौन सा कार्बन है, वन टू थ्री फोर, चौथा कार्बन। इस कार्बन के जो ओ एच है ये ओ एच निकलेगा और यहाँ से एक एच निकलेगा, ओ एच मिलके एक वाटर मॉलिक्यूल निकल गया, यहाँ पे बचा ओ, तो ये ओ यहाँ पे आ जाएगा, बॉन्ड बना लेगा, ग्लाइकोसिडिक लिंकेज हो जाएगा। तो अब कौन सा इसमें लिंकेज होगा, अल्फा वन एंड फोर, क्योंकि दोनों अल्फा ही हैं तो बीटा नहीं लिखोगे ना यहाँ पे। अल्फा वन फोर क्यों हुआ, क्योंकि दोनों कॉमन, दोनों अल्फा अल्फा ही हैं, एक अल्फा वन है और एक अल्फा फोर है। क्यों, क्योंकि पहला यहाँ पे देखो अल्फा वन पहले कार्बन से ओ एच हटाया मैंने, और यहाँ पे आपको आपने चौथे कार्बन से यहाँ पे एच हटाया, तो इसलिए इस दोनों के बीच में एक बॉन्ड बना ग्लाइकोसिडिक, तो हमने यहाँ पे देखो ज्वाइन करके बनाया, तो ये माल्टोज का स्ट्रक्चर हुआ। और ये लिंकेज क्या है, ये बहुत इंपॉर्टेंट, ये लिंकेज आपको समझना है कि कहाँ से हटाया, जहां से आप हटाओगे ना एक ओ एच और एच जिस नंबर के कार्बन से, उसी, उसी नंबर के कार्बन से आपको नाम लिंकेज का नाम रखना है कि कौन सा ये लिंकेज है, जिसके बीच में जो ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड हो यही हुआ, ये माल्टोज का। ऐसे आपको आगे लैक्टोज भी पढ़ना है यहाँ पे। अब कुछ पॉइंट्स हैं इंपॉर्टेंट कि आपको ध्यान में रखना है, क्योंकि ये सब कॉमन पॉइंट है, ऐसे आप ध्यान में रख सकते हो इसको कि क्या क्या पॉइंट है कि maltose is commonly known as malt sugar. Maltose को हम कॉमनली क्या बोलते हैं, माल्ट शुगर में। नेक्स्ट है कि लैक्टोज जो होता है, ये सारे पॉइंट डाइसेक्राइड्स के अंदर ही आपको है। Lactose is milk sugar and is least sweetest sugar. ये सबसे कम ऐसा शुगर होता है जो कब सबसे लीस्ट स्वीटेस्ट होता है लैक्टोज, इसको हम मिल्क शुगर भी बोलते हैं। अब है कि मैक्सिमम परसेंटेज ऑफ लैक्टोज कहाँ पाया जाता है, ये ह्यूमन मिल्क में पाया जाता है, कितना परसेंट, सेवन परसेंट। अब है कि in plants transport of sugar is present in the form of sucrose. तो शुगर का जो ट्रांसपोर्ट होता है प्लांट्स में तो किस फॉर्म में होता है, तो वो सुक्रोज के फॉर्म में। ये सब क्या है, सुक्रोज, माल्टोज, लैक्टोज, ये सब क्या है, ये सब डाइसेक्राइड्स है। इसी के इसके पॉइंट्स हम पढ़ते हैं। सुक्रोज को इन्वर्ट शुगर भी बोलते हैं, और sucrose is also known as cane sugar, table sugar, commercial sugar. ये सब आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। पहला है वाटर सॉल्युबल विटामिन के एग्जांपल्स और फैट सॉल्युबल विटामिन के एग्जांपल। तो वाटर सॉल्युबल सिंपल याद रखोगे डब्ल्यू बी सी, आपको पता है डब्ल्यू बी सी आर बी सी, तो डब्ल्यू फॉर वाटर सॉल्युबल और बी सी मतलब vitamin B and vitamin C. तो ये क्या होते हैं, वाटर सॉल्युबल विटामिन होते हैं। और फैट सॉल्युबल विटामिन आप ऐसे अगर इसको याद कर लोगे तो छोड़ सकते हो, जो बाकी बचा ये आप ऐसे कर सकते हो, लेकिन अगर इसको भी याद रखना तो आपको पता होगा हेडेक, हेडेक जानते हो तो, लेकिन हेडेक से आपको याद रखना एडेक, एडेक, एडेक भी हेडेक की तरफ फील हो रहा है, ठीक है। तो vitamin A, vitamin D, vitamin E, vitamin K, तो ये आप वाटर सॉल्युबल और फैट सॉल्युबल कर सकते हो। इसके साथ ही देखो एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक मैं बता रहा हूँ कि example of reducing and non reducing sugar.
ये भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसमें ये मैंने एक्स्ट्रा लिखा है, आप देख लेना एक बार। लेकिन सबसे पहले जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि रिड्यूसिंग शुगर का एग्जांपल है कि all monosaccharides are reducing sugar. तो जितने भी मोनोसेक्राइड्स होते हैं वो सारे क्या होते हैं लगभग कि रिड्यूसिंग शुगर होते हैं। तो जैसे एग्जांपल हो गया GLUCOSE, FRUCTOSE, गैलेक्टोज, राइबोज, ये सारे क्या हैं, ये सारे मोनोसेक्राइड्स हैं। तो ये क्या हो जाएंगे, रिड्यूसिंग शुगर हो जाएंगे। ध्यान में रखना डाइसेक्राइड्स नहीं है, ठीक है ना, डाइसेक्राइड नहीं है या मोनोसेक्राइड जैसे GLUCOSE, FRUCTOSE, गैलेक्टोज, राइबोज, ये सब। और नॉन रिड्यूसिंग में सबसे इंपॉर्टेंट एग्जांपल है सुक्रोज। तो आपको नॉन रिड्यूसिंग में ये याद कर लेना है सुक्रोज। नॉन रिड्यूसिंग क्या होगा, सुक्रोज। ये तो वेरी इंपॉर्टेंट है। साथ में ट्री हेलोज और रेफिनोज भी ध्यान में रख सकते हो, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट डालो सुक्रोज। तो आपको क्रिस्टल क्लियर होना चाहिए आपके माइंड में, अगर कोई पूछेगा नॉन रिड्यूसिंग शुगर के एग्जाम्पल तो सुक्रोज, एंड रिड्यूसिंग शुगर के एग्जाम्पल तो आप जनरली मोनोसेक्राइड्स के एग्जाम्पल दोगे, जैसे कि GLUCOSE, FRUCTOSE, ऐसे याद रख सकते हो, गैलेक्टोज, राइबोज, ऐसे याद रख सकते हो, ठीक है। तो I hope कि वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए प्लीज चैनल को लाइक करना, अपने दोस्तों में शेयर करना, और अगर चैनल।